हमारे सौर मंडल में मौझूद ग्रहों का पता लगाने से लेकर कई नए उपग्रहों और एस्टरोइट का पता लगाने तक हमारे टेलिसकोप ने अंतरिक्ष में कई वस्तों की खोज करने में अपना सहयोग दिया टेलिसकोप के अविशकार का ही नतिजा है कि आज हम अपने मिलकीवे में कई सितारों और ग्रहों को खोज पाए है लेकिन अंतरिक्ष की खोज से जुड़ा एक सवाल जो अकसर हमारे सामने आता है वो ये है कि अगर वेगनिक प्लैनेट्स, गेलेक्सीज और एक्जो प्लैनेट्स की खोज के लिए टेलिसकोप का इस्तेमाल कर सकते हैं तो प्लैनेट एक्स की खोज के लिए क्यों नहीं आप यही सोच रहे होंगे कि आखिर प्लैनेट एक्स है क्या तो चलिए हम आपको बताते हैं हाई दूस्तों मैं हूँ शिब्राम सिंग और आप देख रहे हैं साइन्स नियोज तो चलिए शुरू करते हैं What is Planet X? Planet X जिसे निबरू या Planet 9 के नाम से भी जाने जाता है दरसल ये एक कालपनिक ग्रह है जिसे वेग्यानिक अभी तक खोज नहीं पाए लेकिन इसके अस्तित्तों में होने की खबरों को हमेशा से ही सही ठहराया गया माना जाता है कि रिसर्चर्स की टीम को अपने Mathematical Calculations में इस ग्रह के होने के साक्ष मिले उनका माना था कि सौर्मिंडल की गहरायों में कहीं न कहीं ये ग्रह मौजूद है नेप्चून के आकार का ये कालपनिक ग्रह सूर्य के चक्क लगाता है लेकिन प्लूटो से भी ज्यादा दूर वाली कक्षा से इस ग्रह का नाम वैज्यानिकों ने Planet Nine रखा है और इसके मास की अगर बात करें तो ये प्रत्वी के मास से 10 गुना ज्यादा है ये 20 गुना ज्यादा दूर से सूरी का चक्क लगाता है इतनी दूरी पर होने के कारण इसे सूरी का एक चक्क पूरा करने में कम से कम 10 से 20 हज़ार साल लगते हैं इस प्लैनेट के होने की घोशना का ये मतलब नहीं कि हमारे सॉर्मेनल में एक और ग्रह मौजूद है इस ग्रह के होने की पुष्टी अभी केबल कागचों पर हुई है इसे असल में अंतरिक्ष में देखा नहीं जा सका है इसके होने की संभावना काइपर बेल्ट से बाहर के इलाके की माने गई है जहां बरफीले पिंड पाए जाते हैं ये छेतर नेप्चून के ओर्बिट से कोसो दूर है इस ग्रह के होने की सबसे पहली खबर 1995 में जेटा टॉक की संस्थापक नेंसी लीडर ने दी थी माना जाता है कि ये महला अपने आपको ग्रे टेरेस्ट्रेल्स का संपर्क दाता मानती थी ग्रे टेरेस्ट्रेल्स बाहरी अंतरिक्ष में मौझूद प्राणियों के लिए इस्तिमाल किया जाने वाले शब्द है यहनी आम भाषा में कहा जाए तो ये एक तरह से एलियन्स थे जिनें जेटाज कहा जाता था विसकॉंसिन की इस महला का दावा है कि छोटी सी उम्र में ही भारी ग्रे के प्राणियों इसके दिमाग में एक चिप को फिट कर दिया था और उसी कारण ये महला भारी ग्रे के लोगों से संपर्क कर सकती थी 1995 में पहली बार इस महला ने जेटाटॉक नाम की संस्था को स्थापित किया और संस्था की मदद से इस महला ने जेटाट से बाचित करने का दावा किया लोगों का ध्यान इस महला ने अपनी और तब खींचा जब कॉमेट हेल बी ओ पीपी की धर्ती के पास से गुजर जाने की खबने धर्ती पर चारो और फैली हुई थी ऐसी स्थिती में इस महला का कहना था कि हेल बी ओ पीपी नाम का कोई कॉमेट असल में है ही नहीं ये लोगों का ध्यान अपनी और खींचने के लिए बनाई गई साजिश है असल में ये अंतरिश में मौजूद दूर का एक तारा है जो धर्ती के पास नहीं आएगा इस महला ने दावा किया कि हेल बोब की कहानी की रचना लोगों को एक विशालका प्लैनेट की खते से भटकाने के लिए की गई है उनका कहना था कि ये घ्रह जल्द ही पृत्वी के करीब से गुजरेगा और धर्ती पर बसी सभ्यता का पूरी तरह नाश कर देगा लेकिन सर्च में ये बात सामने आई कि हेल बोब सधी का सबसे चमकता और विशाल कोमेट था जिससे लीडर का ये दावा लोगों की सामने फीका पड़ता नजर आया लेकिन फिर भी इस महला ने प्लैनेटेक्स की संचना पर प्रकाश डालती हुए बताया कि प्लैनेटेक्स प्रित्वी के आकार के लगबक चार गुना है और जल्द ही 2003 में ये धर्ती के पास से गुजरेगा जिसका परिणाम ये होगा कि धर्ती 5 से 6 दिन के लिए घुमना बंद हो जाएगी इसके बाद प्रित्वी के पोल अपनी जगे से शिप्ट होंगे ऐसा होने के वज़े प्रित्वी और गुजरते प्लैनेट के बीच मैंगनेटिक अट्रक्शन होगा प्रित्वी के मैंगनेटिक कोर में कमाल का डिस्प्लेस्मेंट दिखा जाएगा 2003 का वो दिन आकर भी गुजर गया लेकिन धर्ती के निकट इस तरह का कोई ग्रह नहीं देखा गया जिसके बाद लोगोंने प्लैनेट एक्स की थियोरी को सफिद जूट माल लिया जेकरिया सिचिन एंड सुमेर हलाकि लीडर की प्लैनेट एक्स की कहानी सच होती नजर नहीं आई लेकिन इस ग्रह की जड़े इतिहास में निबरू से जाकर मिलती है ये एक ऐसा ग्रह था जिसका जिकर प्राचीन एस्टोनोट जेकरिया सिचिन की किताब दा ट्वेल्थ प्लैनेट में मिलता है इस एस्टोनोट ने सालों तक मैसोपोटोमियन आइकनोग्रेफी और सिंबॉलिज्म को स्टड़ी करने के बाद 1976 में अपनी एक किताब लिखी जिसमें उन्होंने निबरू नाम के विशाल ग्रह की होने की बाद कही उनकी ये किताब पूरी तरह से मैसोपोटोमियन के रिलिजियस टेक्स्ट पर आधर थी उनका माना था कि ये ग्रह पृत्वी के सौरमंडल का ही हिसा है और नेप्चुन से भी कोसदूर होने के कारड़ खींचे हुए इलेप्टिकल और्बिट में सूरिज के चक्का लगाता है यही कारड़ है कि इस ग्रह को सौरमंडल के ग्रहों के करीब आने के लिए 3600 साल लग जाते हैं उन्होंने अपनी किताब में एक और रहस्य को उजाकर किया वो ये था कि ब्रहमाण के शुरुआती दौर में जुपिटर और मंगल ग्रह के बीच एक और ग्रह मुझूद था जिसका नाम टियामेट था जब निब्रु ग्रह प्रित्वी के सौरमंडल में प्रवेश कर इस ग्रह के करीब पहुँचा तो निब्रु का चांग टियामेट ग्रह से टकरा गया जिसके करण टियामेट ग्रह अपने अस्तित्वों को खो बैठा दरसल इसके दो तुकड़े हो गए जहां एक तुकड़े ने निब्रु ग्रह से टकरा कर एस्टोराइट बैल्ट का रूप ले लिया वहीं इसका दूसरा हिस्सा एक नई और्विट में जाकर घूमने लगा और इसी तुकड़े को आज हम प्रित्वी के नाम से जानते हैं अश्टोनौट सिचिन ने अपनी किताब में ये भी बताया कि निब्रु नाम बाले इस ग्रह पर एक अलग ही सभिता विक्सित थी जिसे सुमेरियन माइथोलोजी में अनुनाकी नाम दिया था इसके साथ ही जैनेसिस माइथोलोजी में इसे नेफिलियन का नाम दिया गया इसके नुसार ये सभिता इस ग्रह पर तब पनपना शुरू ही जब इस ग्रह ने हमारी सौर मंडल में कदम रखा साथी इस ग्रह के निवासियों ने अपने प्राकर्तिक संसाधनों का इतनी बेरहमी से इस्तामाल किया कि उनका ग्रह पूरी तरह से नश्टोनी की कगार पर आ गया इस ग्रह को बचाने के लिए केवल सोना ही एक मात्र मेटल था जो इनके वातरवन को स्टेबल कर सकता था इसलिए अपनी ग्रह को इस महाविनाश्य बचाने के लिए अन्युनाकी ने करिब 4.5 लाग साल पहले प्रित्वी पर कदम रखा और प्रित्वी के अफरीका रिजन से भारी मातरा में सोने को इखटा किया और इसी सभेधा ने जैनेटिक इंजिनियरिंग की मदद से प्रित्वी पर मौजूद होमो एरेक्टेस को होमो सेपियन्स बनाया हालकि ये कहानी कितनी सची थी और कितनी जूटी इस पर कभी कोई चर्चा नहीं की गई लेकिन लीडर नहीं सबसे पहले निबरू और प्लैनेट एक्स की थोरी के बीच 1996 के दशक में सम्मंध स्थापित करने की कोशिश की हालकि सिचिन ने इन सभी दावों को खंडित करते हुए इन दोनों ग्रह के बीच किसी भी तरह का समंध होने से इंकार किया 2017 रिवाइवल 2017 में भी एक क्रिशन नूमरोलोजिस्ट ने इस मुद्य को फिर से उठाया और प्लैनेट एक्स और निबरू के अस्तित्व को बाइबल से जोडने की कोशिश की इस नूमरोलोजिस्ट का माना था कि 23 सेप्टमर को ये ग्रह धरती की और फिर से लोटेगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ नासा ने भी निबरू के अस्तित्व को पूरी तरह से खारिश कर दिया और धरती के हर तरीके से सुरच्छित होने की बाद कही नासा ने कहा कि अगर ऐसा कोई भी ग्रह धरती के करीब आएगा तो उसे बिना किसी टेलिस्कोप के आँखों से देखा जा सकेगा जनवरी 2015 ये वही समय था जब कैल्टेक के अस्त्रोनोमर्स कॉंस्टेंटिन बैटेगिन और माइक ब्राउन ने अंत्रिक्ष में किसी जाइन प्लैनिट की होने की पुष्टी की उन्होंने माना कि हमारी स्वर्मंडल के भारी हिस्से के elliptical orbit में एक ग्रह गुम रहा है हलाकि ये रिसर्च पूरी तरह से detailed mathematical modeling और computer simulation पर आधर थी लेकिन इस ग्रह पर अभी तक किसी भी वेग्यानिक की सीधी नजरें नहीं पड़ी है माना गया कि ये ग्रह काइपर बेल्ट में मौझूद पाँच स्मॉलर ऑबजेक्ट्स के अनोखी orbit के बारे में भी जानकारी दे सकता है नासाज planetary science division के director Jim Green का कहना है कि एक नए ग्रह की संभावना वेग्यानिक और हम सभी के लिए काफी रोमांचक है हलांकि अभी शुरुआती दौर में ये कहना कि हमने planet tax को खोज निकाला है सही नहीं होगा अभी केवल mathematical model में इसके होने की पुष्टी हो पाई है ये तो बस उस प्रक्रिया के शुरुआत है जो रोमांचक परिडाम दे सकती है कैल्टेक scientist का माना है कि इस ग्रह का मास प्रित्वी के मास से 10 गुनज ज्यादा हो सकता है और इसका आकार काफी कुछ Uranus और Neptune से मेल खाता है इसका orbit हमारी सूरी से Neptune की तुलना में लगबख 20 गुनज ज्यादा दूर है और सूरी का एक चकर पूरा करने में इसे 10 से 20 हजार साल के बीच का समय लग जाएगा शायद आपके मन में ये भी सवाल आ रहा होगा कि जिस प्लैनेट को देखा नहीं उसके होने की पुष्टी व्यग्यानिकों द्वारा इतनी विश्वास के साथ कैसे की जा सकती है जो व्यग्यानिक काईपर बेल्ट के अधिन में लगे हैं उन्होंने पाया है कि कुछ ड्वार प्लैनिट और छोटी बरिफीली वस्थूएं एक साथ और्बिट में गूमती है इन और्बिट्स का विश्वेशर करने के बाद व्यग्यानिक इस नतीजे पर पहुँचे कि और्बिट में शायद कोई बड़ा ग्रह मौझूद है जो प्लूटो के पीछे छिपा हुआ है और इस ग्रह की ग्रविटी का शायद काईपर बेल्ट में घूमने वाली छोटी वस्थूओं की और्विट से कुछ लेना देना है अस्ट्रोनमर्स बेटिगिन और ब्राउन ने इस ग्रह को दुनिया के सबसे पावरफुल टेलिस्कोप की मदद से खोजने की कोशिश की हाला कि किसी भी वस्थू को अंतरिक्ष में खोजना बेहत मुश्किल है लेकिन उनका विश्वास था कि टेलिस्कोप की मदद से इसे ढूना जा सकेगा लेकिन वर्षों तक की गई मेहनत के बाद भी वैग्यानिक इस ग्रह को नहीं ढून पाए शाहिद आपके मन में ये भी सवाल आता होगा कि अगर अंतरिक्ष में असल में ऐसा कोई ग्रह मौजूद है तो उसे अभी तक हवल टेलिसकोप की मदद से क्यों नहीं ढूनडा जा सका इसका सबसे बड़ा कारण है कि सभी ग्रह अंतरिक्ष में अपनी छवी को दिखाने के लिए सूरज से मिलती रौशनी को रिफलेक्ट करते हैं लेकिन ग्रहों द्वारा रिफलेक्ट की गई रौशनी सूरज से दूरी ज्यादा होने पर कम होती जाती है ऐसे में प्लैनेट एक्स को नेप्चून के रूप में सूरी से 20 गुना ज्यादा दूर माना जाता है इसलिए ये केबल नेप्चून के 1 अपन 400 लाइट को रिफलेक्ट करता है यानि कि किसी वी वस्तू को हमारी टेलिस्कूप से देखने पर उस वस्तू की दूरी के कारट रौशनी की मात्रग गिर जाती है इसका मतलब है कि प्लैनेट एक्स जो प्रिफ्वी से कोसो दूर है उसकी लाइट रिफलेक्ट होने की शमता बेहदी कम होगी और ये ग्रे नेप्चून की तरह वन उपॉन वन लैक सिक्ष्टी थाउजन्ट ही चमकीला होगा पैसे में अंतरिक्ष में इसके देखे जाने के आसार बेहत कम हो जाते हैं क्योंकि ये अंतरिक्ष में एक छोटा बिंदू ढूने जैसा है हलाकि ह हबल टेलिसकूप ऐसा करने में सक्षम है लेकिन अंतरिक्ष में बिंदू ढूने के लिए टेलिसकूप की सही दिशाब भी माहिने रखती है यही कारण है कि आज तक हम हबल टेलिसकूप की मदद से भी इस ग्रह को ढूनने में नाकामियाब रहे हैं आज भी इस शेत्र में रिसर्च जारी है। इस रिसर्च के दोरान वेग्यानिक अंत्रिक्ष में मौजूद कई वस्तों का खुलासा कर चुके हैं। लेकिन प्लैनिट नाइन अभी भी उनकी पोहों से कोसो दूर है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि क्या वाकि में प्लैनिट नाइन हमारी सौर्ड मंदल में मौजूद है। हमें अपनी राय बताएं। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो चलगा हो तो प्लीज जैसे लाइक और शेयर करें। साथी चैनल को सबस्क्राइब भी करें। नमस्का दोस्तों